तो दोस्तो बुंदी के लड़ू बन कर तयार हो चुके हैं, खाए और खिलाए मज़े लीजिए, बेसन को हम एक बड़े बर्तन पे डाल देते हैं, इसमें डाल रही हूं मैं एक चुटकी नमक, थोड़ा साइस में डालूंगे मीठा सोडा, इसमें थोड़ा थोड़ा पानी इसका एक खुल तयार करेंगे, दोस्तो हमारा ये लड़ू का बैटर बन कर तयार हो चुका है, अब इस बैटर को हम पांच मिनट के लिए रैस्ट पे रख देते हैं, तो दोस्तो मैंने कड़ाई में देल गरम करने के लिए रख दिया, तो दोस्तो बुंदी बनाने के ये मेरे पास ये जारा है, और हमारा ये जो बेशन का बैटर है, हम ये जारा लेंगे, और हमारा ये जेल है, वो गरम हो चुका है, और ये जो बैटर है, वो इस जारे के ऊपर हम इस तरह से डालेंगे, और चम्मच की सायता से इसे हम निकालेंगे, इसको हम थोड़ा सा पल अब इसको थोड़ा सा बोईल करेंगे चासरी बनाने के लिए मैंने एक कटोरी ही चीनी ली है जिस कटोरी से हमने पेसन लिया था वही कटोरी एक मैंने चीनी की ले ली है वो इस कड़ाई में डाल देते हैं जो चासनी है वो रैडी हो चुकी है इसमें में थोड़ा सा जो बूंदी भी हम चासनी में डाल देते हैं अब इससे अच्छी तरह हम मिक्स कर लेते हैं दोस्तों यह जो हमारी बूंदी है वह थोड़ी थंडी हो चुटी है इसमें हम थोड़ा सा नारियल का गुरादा डालेंगे थोड़ा सा हाथों पर हम पानी लगाएंगे और थोड़ा सा बैटर उठाएंगे और इसको इस तरह से लट्डू की शेप देंगे यह बैटर खुरा ठंडा हो जाए उसी के बाद में हमें यह लड़ू बनाने हैं देखिए हमारा यह लड़ू बनकर तयार हो चुके हैं खाए और खिला यह मज़े लीजिए झाल झाल